Hello students, I am your EVS teacher Khushbu. Hope you all are fine. So today we will start our new chapter water. मतलब पानी। इसमें हम पढ़ेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर, मतलब कि हमारे लिए वाटर की इम्पोर्टेंस क्या है, पानी ज़रूरी क्यों है। तो so let's start our chapter. Chapter 7 water. I will learn about importance of water, मतलब पानी ज़रूरी क्यों होता है। ड्रिंक क्लीन वाटर, हमें हमेशा साफ पानी ही पीना चाहिए। First start importance of water. तो अब इसमें हम पढ़ते हैं वाटर की इम्पोर्टेंस, मतलब कैसे हमारे लिए पानी इम्पोर्टेंट होता है, ज़रूरी होता है। तो ये पॉइंट्स के थ्रू पढ़ते हैं। Just like food, water is also needed by all living things. We can not live without water. खाने की तरह ही वाटर भी हमें ज़रूरी चाहिए, मतलब कि लिविंग थिंग्स, जो भी लिविंग थिंग्स हैं उन्हें ज़रूर चाहिए। जैसे फूड इंपॉर्टेंट होता है वैसे ही वाटर भी इम्पॉर्टेंट होता है। हम पानी के बिना नहीं रह सकते। We can not live without water. Water is an essential part of our food as. अब हमारा वाटर एसेंशियल पार्ट कैसे है, मतलब ज़रूरी क्यों है, कैसे है हमारे लिए, वो पढ़ते हैं। First, it helps to digest the food. ये फूड को डाइजेस्ट करने में, मतलब पचाने में मदद करता है। It helps the circulation of blood in our body. ये किसकी हेल्प करता है? ब्लड की सर्कुलेशन में हेल्प करता है water. It removes waste from our body. अगर हम पानी पियेंगे तो हमारी बॉडी से जो रिमूव है वो, मतलब कि वेस्ट है, वो निकल जाएगा। तो इसलिए हमें पानी ज़रूर पीना चाहिए। अब हम फैक्ट पढ़ते हैं। 70% of human body is made of water. हमारी 70% ह्यूमन बॉडी किससे बनी हुई है? वाटर से बनी हुई है। We should drink at least 7-8 glasses of water every day. जैसे आपको ये इमेज में दिख रहा है, ये बॉय क्या कर रहा है? वाटर पी रहा है, मतलब पानी पी रहा है। हमें दिन में 7 टू 8 ग्लासेस वाटर जरूर पीना चाहिए। We should not waste water as it is needed by human beings, plants and animals equally. हमें कभी भी पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ज़रूरी है। और ये किसके लिए सबकी ज़रूरत है? ह्यूमन बींग्स, मतलब हमें भी चाहिए पानी, प्लांट्स को भी चाहिए और एनिमल्स को भी चाहिए। इसलिए हमें कभी भी पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए। अब हम पढ़ते हैं ड्रिंक क्लीन वाटर, मतलब हमें साफ पानी पीना चाहिए। We should always drink clean water. Drinking impure water can make us fall ill. अगर हम गंदा पानी पियेंगे, इम्प्योर वाटर पियेंगे तो हम बीमार पड़ जाएंगे। इसलिए हमें हमेशा साफ पानी ही पीना चाहिए। Follow these rules to stay healthy. अगर हमें अपना आप को हेल्दी रखना है तो हमें ये वाले रूल्स को फॉलो करना है। तो हम वो रूल्स पढ़ते हैं। फर्स्ट है Always drink filter water. हमें हमेशा फिल्टर वाटर पानी पीना चाहिए, मतलब कि जो पानी इम्प्योर नहीं होता, प्योर होता है, जिसमें कोई भी जर्म्स नहीं होते, तो अब वो फिल्टर वाटर होता है, तो हमें वो ही पीना चाहिए। Drinking water should be stored in covered containers. हमें हमेशा वही पानी पीना चाहिए जो कंटेनर में कवर होता है, कभी भी हमें ओपन वाटर नहीं पीना चाहिए। If water is impure it should be boiled before drinking. अगर आपका पानी इम्प्योर है, वाटर इम्प्योर है, तो हम उसे कैसे प्योर बना सकते हैं? उसे बॉईल करके, मतलब उबाल कर। पहले हम उस पानी को उबालेंगे, बॉईल करेंगे, फिर उसके बाद पिएंगे। We should not put our hands in drinking water. The water can get dirty with germs from our hands. हमें कभी भी ड्रिंकिंग वाटर मतलब पीने के पानी में हाथ नहीं डालना चाहिए, क्योंकि हमारे हैंड्स डर्टी होते हैं और उसमें जर्म्स होता है, इसकी वजह से हमारा पानी क्या हो जाएगा, इम्प्योर मतलब गंदा हो जाएगा, उसमें बैक्टीरियाज चले जाएंगे। तो इसलिए हमें कभी भी पानी में हाथ नहीं डालना चाहिए। तो हम लेते हैं quick review of this chapter. First है we need water to stay alive. हमें पानी ज़रूर चाहिए होता है, अलाइव मतलब जिंदा रहने के लिए। We should always drink clean water. हमें हमेशा साफ पानी ही पीना चाहिए। तो अब यहाँ पे हमारा चैप्टर फिनिश होता है। अब हम करते हैं टेस्ट योर नॉलेज, मतलब हमें इस चैप्टर से क्या समझ आया। तो आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज है darken the correct option in the OMR sheet. आपको फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसमें से आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो आपका फर्स्ट है we dash live without water. हम पानी के बिना क्या नहीं कर सकते, वी कैन नॉट लिव मतलब हम पानी के बिना नहीं रह सकते। तो first B option is right, we can not live without water. Second, it helps to digest food. कौन हेल्प करता है आपको फूड को डाइजेस्ट करने में? ए वाटर, पानी हेल्प करता है, पानी के इसेंशियल है हमारे लिए, जरूरी है। तो second A option is right. Third, we dash waste water. हमें पानी को क्या नहीं करना चाहिए, वेस्ट नहीं करना चाहिए। We should not waste water. हमें कभी भी पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए। Third B option is right. अब हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है fill in the blanks with the help of the clue box. आपको ये क्लू बॉक्स गिवन है ब्लू कलर का, इसमें आपको क्या करना है, फिर उसकी हेल्प से आपको फिलअप्स करना है। आपका फर्स्ट स्टेटमेंट है all living things need water too. हम सब लिविंग थिंग्स को पानी क्यों चाहिए होता है? टू लिव मतलब जिंदा रहने के लिए। फर्स्ट फिल करिए live, L I V E, live. Second है ऑलवेज ड्रिंक डैश वाटर। हमें हमेशा कैसा पानी पीना चाहिए? क्लीन वाटर मतलब साफ पानी। Second C L E A N clean. Third, we should not dash water. हमें कभी भी वाटर मतलब पानी को क्या नहीं करना चाहिए, वेस्ट, वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो थर्ड में फिल करिए waste, W A S T E waste. Next exercise है हमारी मैच द फॉलोइंग। आपको इसमें कॉलम ए दिख रहा है एंड कॉलम बी दिख रहा है। आपको कॉलम ए से कॉलम बी को मैच करना है। फर्स्ट है आपका डाइजेस्ट। तो आप क्या करते हो, डाइजेस्ट फूड। तो फर्स्ट को मैच करिए बी से। सेकंड रिमूव, आपकी बॉडी से वाटर क्या रिमूव करता है, वेस्ट। सेकंड को मैच करिए सी से। थर्ड सर्कुलेट, सर्कुलेट वाटर किसमें सर्कुलेशन में हेल्प करता है, ब्लड सर्कुलेशन में। तो थर्ड को मैच करिए ए से। इसी तरह आपकी मैच द फॉलोइंग हो गई है। अब आप बाकी की एक्सरसाइज खुद करिएगा। आई होप आपको चैप्टर समझ में आया होगा। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। So till then have a nice day, good bye, thank you.